नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त सोनू शर्मा। मुद्दा बड़ा गर्म है। शिक्षा को जब जब व्यापार बनाया जाएगा तब तक भारत देश के अभिभावकों पर जोर पड़ना लाजमी है, क्योंकि शिक्षा को आज के समय में व्यापार माना जाता है। जहां पर हम देखते हैं प्राइवेट स्कूलों की मनमानी यहां पर हमें देखने को मिल रही है। मोटी भारी भरकम फीस और इसके साथ साथ हम आपको बता दें, भारी भरकम फीस के साथ साथ सरकार ने एक नया रूल लागू कर दिया, एनसीईआरटी। आठवीं का बोर्ड है वो पेपर है, उसमें एनसीईआरटी की किताबें लगाई गई है। पहले जो किताबें लग रही थी वो स्कूल के प्रशासन द्वारा अपने तरीके से लगवाई गई थी, लेकिन उसके बाद में अब अभिभावकों के जेब पर डाका कैसे डला। पहले पाँच हज़ार रुपये या आठ हज़ार रुपये की किताबें आती थी, अब दोबारा से अलग तरीके से आठवीं का जो बोर्ड है वो बोर्ड को हरियाणा सरकार ने एनसीईआरटी की किताबें लगाने के लिए कह दिया और कह दिया कि आपके साथ आपके पास समय महीने दो महीने का है और आप पूरी किताबें पढ़ लीजिए और इसके बाद में आपका जो सिलेबस है वो एनसीईआरटी की जो है किताबों का आएगा। नमस्कार जी, क्या नाम है जी?
मैं कपिल कुमार।
हाँ जी, हाँ जी।
बस दिक्कत ये है कि पूरे साल इन्होंने सीबीएसई से बच्चों को पढ़ाया है और तीन दिन पहले नोटिस आ गया हमारे पास कि आठवीं क्लास के जो बच्चे हैं उनको बोर्ड के एग्ज़ाम होंगे उनके।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीन दिन पहले किताबें चेंज कर दी गई हैं, पहले कुछ नहीं कहा।
हम्म। हम्म।
अब एक महीने बाद पेपर है, बच्चा तैयारी कैसे करेगा? मेन बात ये है, स्कूल के पास जाते हैं वो कहते हैं डी ऑफिस में जाओ, डी ऑफिस में जाते हैं वो कहते हैं हमारे पास ऊपर से ऑर्डर है, एजुकेशन मिनिस्ट्री में जाओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहाँ जाएगा आम आदमी बताइए?
हम्म। हम्म।
पूरे साल बच्चों ने सीबीएसई की पढ़ाई की है, एक महीने में किताबें चेंज अगर हो गई तो वो सिलेबस को कैसे कंप्लीट कर पाएगा वो?
हम्म। हम्म।
मेन मुद्दा ये है।
अब जैसे पहले जो किताबें आई थी वो कितने रुपए की आई थी और अब किताबें हैं वो कितने रुपए की आएगी?
जो अब
एक जेब पर तो डाका डला ही डला है इसके साथ।
जेब पे डाका डला ही डला भाई साहब, अब जो किताबें आई हैं करीब वो बारह तेरह सौ रुपये की आई होंगी, तो कितने पाँच सौ रुपये की हैं। और जो पहले आई हैं वो मेरे ख्याल में पचपन सौ पाँच छः हज़ार रुपये की किताबें थी, वो सारी बेकार हो गई हैं।
हम्म। भाई स्कूल ने अपनी जेब भरने के लिए इस तरीके से ये
ये हुआ यही था कि जब ये सेशन शुरू हुआ था हमारे पास यही बात आई थी कि इस बार N C N C R T की किताबें ही लगेंगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा था, लग जाती, सभी स्कूलों के अंदर एक जैसी किताबें हो जाए, बच्चों को पढ़ने में भी हेल्प मिलती है, बच्चा कहीं बाहर भी जाना पड़े तो उसको दिक्कत नहीं होती।
हम्म। हम्म।
लेकिन एकदम जब कोरोना वाला ये हो गया था सब, बिल्कुल मौके मौके पे इन्होंने कह दिया कि जी एनसीईआरटी किताबें नहीं लगेंगी, किसी और पब्लिशर की किताबें लगेंगी।
इस फैसले के बाद कहीं ना कहीं बच्चों के जो मानसिक तनाव भी पैदा हो गए।
बड़े हैं, बड़े हैं बच्चे प्रेशर में हैं भाई साहब, बच्चे रात भर सो नहीं पाते ये सोच के कि जो बच्चा नाइन्टी परसेंट मार्क्स लाने वाला है वो सोच रहा है कि मैं थर्टी थ्री भी ले आऊँगा या नहीं ले आऊँगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
इनका बच्चा है वो मतलब रोता है, ये बताती है हमें घर पे आके कि वो रो रहा है अभी मम्मी मैं इस बार पास नहीं होऊंगा, और वो इतना प्रेशर ले चुका है कि बस मतलब आठवीं क्लास का बच्चा वैसा क्या उम्र होती है, बारह तेरह साल का बच्चा है, अगर वो अभी से इतना प्रेशर ले लेगा।
हम्म। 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 हम्म।
नाइनटी से अबव आने वाले बच्चों के अबव थर्टी थ्री पे शिल्पा।
हाँ जी, क्या नाम है जी आप? हाँ जी, क्या आपके बच्चे क्या कहते हैं?
बच्चे हमारे कह रहे हैं अगले सेशन से आके इस साल हमारे पेपर ना हो, बोर्ड के कैंसिल कर दिए जाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बच्चों पे बहुत प्रेशर बना हुआ है।
हम्म।
बच्चे ना हम भी प्रेशर बना रहे हैं, स्कूल वाले प्रेशर बना रहे हैं, खुद का तो उनका प्रेशर है, उनके मेंटली प्रिपेयर नहीं है, कोविड के कारण बच्चों की कोई प्रॉपर पढ़ाई नहीं हुई है, इसलिए इस साल इस
हम्म, हम्म। आपने स्कूल प्रशासन से कोई बात की हो
बात की है, वो कहते हैं हमारे हाथ में कुछ नहीं है, आप आगे उनसे हमारी कहीं सुनवाई नहीं है, बच्चों के हक में फैसला लिया जाए, बोर्ड परीक्षा कैंसिल करके अगले सेशन से स्टार्ट की जाए।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
और ये एक तरफ जेब का वो हमारे साथ पहले अब एनसीईआरटी की किताबें लें, फिर वो पढ़ाई तो हमारी वो बुक्स तो रद्दी के भाव गई, अब उसका कोई वैल्यू नहीं रही।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब बच्चों को एक महीने में वर्क, एक साल की पढ़ाई एक महीने में कैसे कवर करेगा, आप बताओ।
अब जो नई बुक्स आई है उनकी कीमत कितनी है पूरी बुक की?
उनकी तो फाइव हंड्रेड है।
आप देख सकते हैं किस तरीके से पहले जो किताबें आई थी वो पचपन सौ रुपये की आई थी और अब जो किताबें आई है वो मात्र पाँच सौ रुपये की आई है। किस तरीके से जेब पर ये डाका डाल, डाला जा रहा है, इस बारे में आप क्या कहना चाहोगे?
बिल्कुल डाका है सर, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म। हम्म।
जैसे आपने सबसे बात की है तो जब ये बुक जो आ रही है पाँच सौ रुपये में आ रही है, जो पहले की बुक थी वो पाँच हज़ार साढ़े पाँच हज़ार में थी।
हम्म। हम्म।
अब जब इनको पता था या नहीं पता था सर, अब जो मेन प्रॉब्लम यह है कि बच्चा एक महीने के अंदर अपना सिलेबस कैसे पूरा करेगा, मेन प्रॉब्लम ये है सर।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम इनके पास जाते ही कह रहे हमारे हाथ में कुछ नहीं है, ये ऊपर है, अब हम कहाँ जाए।
भाई साहब, कहीं ना कहीं बुक्स का भी मामला है और कहीं ना कहीं फीस का भी मामला उठता है प्राइवेट स्कूलों के ऊपर, कहीं ना कहीं भारी भरकम फीस भी ली जाती है अभिभावकों से, क्या कहना चाहोगे?
सरकारी स्कूलों में तो जी एनसीईआरटी की बुक लगती है और जो प्राइवेट स्कूल है इनके अंदर ये जो मैडम कहती है पब्लिशर से सेटिंग करके वही बुक लगती है और इन्होंने तो जी शिक्षा को एक व्यापार बना रखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
भाई साहब, जब मैं फीस जमा करवा के आता पिछले कोरोना के अंदर क्लासेस नहीं लगी थी,
और-
हम्म।
ये मेरे साथ था, मेरे बचपन का दोस्त है ये, तीस साल से, तीस क्यों पैंतीस साल से हम दोस्त हैं।
हम्म।
इतनी है बस।
इसने ही मेरे साथ आकर के स्कूल के अंदर फीस जमा करवाई थी, एक पैसा नहीं छोड़ा था इन्होंने, एक सिंगल पैसा।
हम्म। हम्म। हम्म।
दो लाख रुपए में दे के आया था इनको। और अब जब स्कूल शुरू हुए हैं तभी मैंने पूरे साल की फीस एडवांस जमा करवा रखी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बावजूद अगर बच्चों को परेशान होना पड़ता है, कभी भी हमारे बच्चों की किताब के अंदर लिखा नहीं आया कि आपकी फीस नहीं आई, एक महीना लेट, एक दिन भी लेट नहीं हुआ कभी।
हम्म। हम्म।
उसके बावजूद अगर बच्चा ये सब देखेगा तो काम कैसे चलेगा, मुझे आप ये बताओ।
हाँ। हम्म।
छोटे छोटे बच्चों को मानसिक तनाव में से गुजरना पड़ रहा है।
कोविड के चलते पढ़ाई हुई नहीं है।
हम्म।
सरकार को भी सोचना चाहिए, स्कूल प्रशासन को भी सोचना चाहिए कि एक महीने में ये बच्चे एट्थ के बोर्ड एग्जाम की तैयारी कैसे करेंगे, और इतना कोरोना काल चलन लग रहा है फिर भी सरकार भी कुछ नहीं सोच रही।
हम्म। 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 हम्म।
भाई साहब, कोरोना काल में बच्चों को पढ़ाई करने की आदत तो वैसे भी छूट गई, मोबाइल हाथ में होते हैं, बच्चे पढ़ाई कम करते हैं, बाकी चीजें ज्यादा देखते हैं।
तो मैंने आपको पहले ही बताया था, अगर शिक्षा को व्यापार बनाया जाएगा तो शिक्षा की दुर्गति होनी लाजमी है और अभिभावकों के जेब पर डाका डाला जाना भी लाजमी है। जो इस चीज़ के जिम्मेदार जो सालों साल सत्ता में रहे हर वो व्यक्ति है, क्योंकि उन्होंने कभी सरकारी स्कूल की तरफ ध्यान नहीं दिया। क्योंकि सरकारी स्कूल जो सरकार की तरफ होता है, सरकारी नौकरी हर कोई करना चाहता है, लेकिन सरकारी स्कूल में अपने बच्चों को भेजना क्यों नहीं, क्यों नहीं चाहता। इसके जिम्मेदार जो सालों साल सत्ता में है हर वो व्यक्ति है, क्योंकि उनके खुद के अपने प्राइवेट स्कूल बने हुए हैं, वो सरकारी स्कूल की तरफ ध्यान क्यों देंगे। तो सभी साथियों से गुजारिश है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद, शुक्रिया।